हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं विज्ञान के कार्यपत्रक पाँच की। इससे पहले अपन ने यानी आधार रेखा मूल्यांकन और एक से चार कार्यपत्रक कर चुके हैं। अगर आपने वो वो नहीं देखे हैं तो आप प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्ले लिस्ट का लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर उनको देख सकते हैं। इनके अलावा आप इंग्लिश और गणित के कार्यपत्रक भी देख सकते हैं, यानी वहाँ पर उनका भी लिंक दिया गया है, तो ये आपको वहाँ से मिल मिल जाएंगे, तो आप उनको ज़रूर देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुरुआत करते हैं। विषय वस्तु रहेगी क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, अधिगम बिंदु रहेगा मिश्रण। पहला प्रश्न है, वायुमंडल में वायु का संगठन वर्ताकार आरेख द्वारा प्रदर्शित कीजिए। यानी वायुमंडल में वायु का संगठन वर्ताकार आरेख में आपको क्या करना है, एक वर्त बनाना है। ये एक वर्त बनाया। अब इसमें अपने को दिखाना है, यानी क्या दिखाना है, यानी वायुमंडल में जो वायु का संगठन होता है उसको, जैसे अब ये जो जितना भाग दिखाई दे रहा है, यानी ये लगभग भाग है 78%, तो इसके अंदर क्या है, नाइट्रोजन है, यानी 78% भाग पर क्या है, नाइट्रोजन। उसके बाद में इसमें से 21% भाग पर, यानी ये जो भाग है वह इक्कीस परसेंट, इक्कीस परसेंट भाग पर है ऑक्सीजन। क्या लिखना आपको, ऑक्सीजन। उसके बाद यानी एक जो भाग, ये भाग जो दिखाई दे रहा है ये है अन्य गैसें हैं, अन्य गैसें हैं। इसके अलावा थोड़ा सा भाग यहाँ पे है जो है आपका जीरो पॉइंट जीरो तीन, ये है कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड। तो इस तरीके से आपको इसको क्या बनाना है, यानी चित्र को बनाना है। अगला है मिश्रण की परिभाषा लिखिए। दो या दो से अधिक शुद्ध तत्वों या यौगिकों को मिलने से मिश्रण बनता है। तो बहुत आसान परिभाषा है, दो या दो से अधिक शुद्ध तत्वों या फिर यौगिकों के मिलने से क्या बनता है, मिश्रण बनता है। तीसरा प्रश्न है, समांगी एवं विषमांगी मिश्रण की छंटनी कीजिए, जैसे जल, चाय, शरबत, दूध, तेल, पानी का मिश्रण, सल्फर एवं लोहे के चूर्ण का मिश्रण आदि। तो समांगी मिश्रण हो जाएगा जल, चाय, शरबत और दूध, ये किस में आ जाएंगे, समांगी मिश्रण में आ जाएंगे। फिर विषमांगी मिश्रण में तेल व पानी का मिश्रण, सल्फर एवं लोहे के चूर्ण का मिश्रण, ये आ जाएंगे विषमांगी में।
अगला प्रश्न है, मिश्र धातु किसे कहते हैं? तो यह भी बहुत आसान परिभाषा है, दो या दो से अधिक धातु या अधातु के मिलने से मिश्र धातु बनती है। यानी दो या दो से अधिक धातु या फिर अधातु के मिलने से कौन सी धातु बनती है? मिश्र धातु बनती है। पीतल किन किन धातुओं की मिश्र धातु है? तांबा व जिंक की। यानी पीतल है वो किससे बनता है? तांबा और जिंक से बनता है। नेक्स्ट है, अगला है अपना कार्यपत्रक छह, विषय वस्तु क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं? अधिगम बिंदु रहेगा विलयन। अब यहाँ पे विलयन उपरोक्त अभिक्रिया को पूर्ण कीजिए, तो यानी इसके बाद में आपको लिखना है विलय प्लस विलायक, तो इसकी अभिक्रिया है। फिर है टिंचर आयोडीन विलयन में विलय एवं विलायक को पहचानिए, तो आयोडीन बराबर होता है विलय, एथिल एल्कोहल बराबर होता है विलायक। फिर विलयन किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। तो विलयन की परिभाषा क्या हो जाएगी? दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। अगला प्रश्न है, एक विलयन के 320 ग्राम विलायक जल में 40 ग्राम साधारण नमक विलय है, विलयन की सांद्रता का परिकलन करें। तो विलयन की सांद्रता प्रतिशत हो गया, यानी विलय बटे विलयन गुणा 100। विलयन होता है, विलयन बराबर होगा विलय प्लस विलायक, जैसे 400 प्लस 320 यानी 360। तो इसको कैसे हल करेंगे, जैसे ये बता रहा हूँ मैं सोल्व करके, तो 40 बटे 360 गुणा 100, तो 0 से 0 कट गया, 4 से काटेंगे कितना आ जाएगा 9, यानी 100 बटे 9, 100 बटे 9, 100 में 9 का भाग देंगे तो आ जाएगा अपना उत्तर 11.1%। अगला है विलयन के गुणधर्म लिखिए। पहला, विलयन एक समांगी मिश्रण है। दूसरा हो जाएगा विलयन के कण अत्यधिक छोटे होते हैं, छोटे होते हैं इसलिए वे आंखों से नजर नहीं आते हैं। तीसरा हो जाएगा अपने छोटे आकार के कारण विलयन के कण गुजर रही प्रकाश की किरण को नहीं फैलाते हैं। तो ये विलयन के गुणधर्म हो जाएंगे। I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.